दोस्तों, नमस्कार। INFORMATION CENTER चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आइए जानते हैं कैसे पाए हम लोग प्रतियोगी परीक्षा में सफलता। दोस्तों, आज जिस तरह से हर कोई कोई न कोई प्रतियोगी परीक्षा दे रहा है और सभी लोग सफलता की रेस में लगे हुए हैं। कुछ लोग इस रेस में सफलता प्राप्त कर लेते हैं तो कोई असफल हो जाता है। सफलता हासिल करने का पहला मंत्र है कड़ी मेहनत। दोस्तों, कड़ी मेहनत का कोई शॉर्टकट नहीं होता। प्रतियोगी परीक्षाओं में अगर आप सफल होना चाहते हैं तो आपको अपना बेस्ट देना होगा। प्रतियोगी परीक्षाओं में सफल होने वाले स्टूडेंट अपनी कमियों को दूर करते हुए सिलेबस के अनुरूप पढ़ाई करते हैं। अगर आप कुछ बातों को ध्यान में रखकर प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो उन्हें सफलता अवश्य मिलती है। इसलिए यहाँ पर आपको प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कैसे करें के लिए कुछ खास टिप्स दे रहे हैं। एक, क्वालिटी पढ़ाई है जरूरी। परीक्षा हॉल में सभी स्टूडेंट को एक ही तरह के प्रश्न पत्र मिलते हैं। सभी स्टूडेंट से बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद की जाती है। अगर आप भी परीक्षा हॉल में बेहतर परफॉर्मेंस करना चाहते हैं तो सबसे पहले पढ़ाई के घंटों को गिनने के बजाय अपनी क्वालिटी स्टडी पर जोर दे। किसी भी परीक्षा की तैयारी के दौरान निगेटिव सोच से दूर रहे। हमेशा सकारात्मक सोच रखे। कई घंटे पढ़ाई करने से अच्छा है कि कुछ घंटे ध्यान लगाकर पढ़ाई करें। माना अगर आप 10 से 12 घंटे पढ़ते हैं और आपको इन 12 घंटों में सिर्फ 50% ही मार्क्स आए तो इसका क्या फायदा। कुछ देर ही पढ़े पर मन को एकाग्र रखकर पढ़ाई करें। हमेशा खुश रहने की कोशिश करें, यह आपको तनाव से भी बचाएगा, साथ ही इससे पढ़ाई में मन भी लगेगा और आप बेहतर परफॉर्मेंस देने में कामयाब होंगे। दो, पिछले प्रश्न पत्रों के अनुरूप करें तैयारी। आज का समय कठिन प्रतियोगिता का समय है। यह Career में नई ऊंचाइयां हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत करने का भी दौर है। Career चाहे एमबीए में बनाना हो, आईआईटी में बनाना हो या होटल मैनेजमेंट में या कोई दूसरा, आज हर स्टूडेंट के लिए जरूरी है मानसिक मजबूती। इसके अभाव में कई स्टूडेंट जल्दी हताश और निराश हो जाते हैं। इसलिए आज के दौर में मानसिक तौर पर मजबूत होना बहुत जरूरी है। यह तभी संभव हो सकेगा जब आप संबंधित परीक्षा की तैयारी अच्छी तरह से करेंगे। अगर आपको प्रतियोगी परीक्षा में अच्छी तैयारी करनी है तो आपके लिए जरूरी है कि आप इस परीक्षा में पूछे गए पिछले 10 वर्षों के प्रश्नों को एकत्रित करें।
अगर आप किसी भी परीक्षा में पूछे गए पिछले दस वर्षों के प्रश्नों का गहन अध्ययन करते हैं तो आपका आत्मविश्वास का लेवल और सोच का दायरा काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा और आप अपनी कमियों को भी अच्छी तरह से जान जाएँगे। किसी भी उपलब्धि को पाने के लिए आपको ऊँची छलांग लगाने की ज़रूरत पड़ती है। हो सकता है कि आप दुनिया के सबसे तेज और प्रतिभाशाली व्यक्ति न हो, किंतु लगातार मेहनत करें तो सफलता किसी भी कीमत पर आपकी ही होगी। इस दुनिया में हमारी जीत निरंतर प्रयत्नशीलता पर ही टिकी है। सफलता एक निरंतर चलने वाला अभ्यास है। अगर आप अपनी कमियों को पहचानते हुए उसे निरंतर सुधारते चलेंगे तो आप किसी भी परीक्षा में सक्सेस प्राप्त कर सकते हैं। तीन, सिलेबस पर करें फोकस। हर परीक्षा में प्रश्न सिलेबस के अनुसार ही पूछे जाते हैं। आपके लिए बेहतर होगा कि आप जिस परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उसके सिलेबस का गहन अध्ययन करें। अगर आप सिलेबस के अनुरूप स्टडी करते हैं तो आप परीक्षा हॉल में बेटर करने में अवश्य कामयाब होंगे। अक्सर स्टूडेंट सिलेबस को नजरअंदाज करके शॉर्टकट अपनाते हैं। इस तरह के स्टूडेंट पढ़ाई करने के बावजूद अपने लक्ष्य नहीं प्राप्त कर पाते हैं। अगर आपको सफल होना है तो आपको सिलेबस में पूरा कमांड किसी भी हालत में करना ही होगा। अगर इस तरह की सोच रखकर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है। चार, बारीक घटनाओं पर रखे नज़र। आजकल की सभी परीक्षाओं में करंट घटनाओं से संबंधित प्रश्नों की संख्या काफ़ी होती है। इस कारण इसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। अगर आपको प्रतियोगी परीक्षा में सफल होना है तो आप रोज के दो घंटे करंट घटनाओं की तैयारी पर दे। इसे आप नियमित दिनचर्या में शामिल करें। आप अखबार पढ़ने के साथ ही न्यूज़ चैनल अवश्य देखें। इसके साथ ही बाज़ार में करंट अफेयर्स के कई पुस्तकें उपलब्ध है। आप किसी एक पुस्तक की नियमित पढ़ाई करें। अगर आप इस तरह की रणनीति अपनाते हैं तो आपकी तैयारी कुछ महीनों में ही बेहतर हो जाएगी और आप औरों के मुकाबले अच्छी स्थिति में होंगे। पाँच, अभ्यास ही है सफलता की कुंजी। अगर आप ऑब्जेक्टिव टाइप की परीक्षा दे रहे हैं तो आपके लिए टाइम मैनेजमेंट अहम है। इसके अभाव में आप किसी भी परीक्षा में सफलता प्राप्त नहीं कर सकते हैं। यह एक दिन में संभव नहीं है। यह तभी संभव है जब आप इसका निरंतर अभ्यास करते हैं। आपके लिए बेहतर होगा कि आप जिस परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, सिलेबस के अनुसार पहले उसकी तैयारी करें और तैयारी हो जाने के बाद पिछले दस वर्षों के प्रश्नों को लेकर निर्धारित समय सीमा के अंदर खूब अभ्यास करें। पिछली परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों का अभ्यास करने से आपको परीक्षा पैटर्न के बारे में जानकारी होगी और समय रहते अपनी कमियों को जानने का अवसर भी मिलेगा।
अगर आप अपनी कमजोरियों को जानकर समय रहते उसे दूर कर लेते हैं और उसके बाद परीक्षा देते हैं तो आपके सफलता के चांसेज काफ़ी बढ़ जाते हैं। बेहतर स्ट्रैटेजी यह है कि आप सबसे पहले उन्हीं प्रश्नों को हल करें, जिन्हें अच्छी तरह से आप जानते हैं। इसके अलावा भी इन बातों पर ध्यान दें। एक, शुरुआत में ही यह सोच ले कि आपको किस क्षेत्र में Career बनाना है, उस क्षेत्र में सफलता के लिए जुट जाए। दो, पूर्ण समर्पण के साथ पढ़ाई करें। कोचिंग के अलावा घर पर भी पढ़ाई करें। तीन, स्वयं का सेल्फ कॉन्फिडेंस बनाए रखे। खुद पर किसी भी प्रकार का दबाव न आने दे। चार, अपनी कमजोरियों को खोजे और उन्हें दूर करने का प्रयास करें। पाँच, टॉपिक्स को रटने के बजाय समझकर पढ़ने की कोशिश करें। छह, पढ़ाई में निरंतरता रखे। रेगुलर पढ़ाई करने से वह बोझिल महसूस नहीं होती है। सात, किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी प्लानिंग से करें ताकि रिवीजन में परेशानी न आए। आठ, तनाव से बचे। खुद को तनाव मुक्त रखने के लिए अपने हॉबी के अनुसार कोई स्पोर्ट्स या मनोरंजन करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद और लोगों के मार्गदर्शन करने के लिए इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।